हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel K two pharmacy. आज हम बात करने वाले हैं डी फार्म फर्स्ट ईयर का subject human anatomy and physiology का chapter unit second the tissue. Tissue में हम आज discuss karenge muscular tissue के बारे में। पिछले वीडियो में हमने देख लिया था एपिथेलियल टिश्यू के बारे में और उसके सब टाइप जो होते हैं उसके बारे में एंड उसके फंक्शंस क्या क्या हैं उसके बारे में हमने देख लिया था। तो चलो शुरू करते हैं। Muscular tissue होता क्या है, उसके टाइप क्या हैं। तो muscular tissue, the muscular tissue consist of elongated and contractile cells called muscle cells और मायोसाइट्स। जो मसल सेल्स होती हैं वो कंसिस्ट करती हैं इलोंगेटेड और कंट्रैक्ट कंट्रैक्टाइल सेल्स को, जो कि जिसे हम मसल सेल्स कहते हैं या मायोसाइट्स भी कहते हैं। Due to their elongated in nature, ये लंबी होने के वजह से इन्हें हम टेक्टाइल सेल्स या मसल सेल्स कहते हैं। The muscle cells are also called muscles fibre. Muscle cells को हम मसल्स फाइबर भी कहते हैं। ठीक है। Each muscle cells covered a cell membranous sheath called sarcolemma. जो मसल सेल्स होती हैं वो सेल मेम्ब्रेनस बनाती हैं यो या मेम्ब्रेनस सेल बनाती हैं, जिसे हम सार्कोलेमा भी कहते हैं, सार्कोलेमा कहते हैं। The myoglobin keep the reserve oxygen for the immediate supply during muscles activity. जब हमारी मसल्स एक्टिविटी जब बढ़ा देते हैं, यदि हम दौड़ने जाए गए तो हमारी मसल्स की एक्टिविटी बढ़ जाती है। उस समय जो हमारे हमें मस, हमारी मसल्स को ऑक्सीजन चाहिए वो हमारी ऑक्सीजन मायोग्लोबिन पूरी करता है, जो कि स्टोर करके रखता है। It provide it provide pink colour to muscle. ये मसल्स को पिंक कलर प्रोवाइड करता है। May be uninucleated and multi nucleated. और जो मसल्स सेल्स होती हैं वो यूनिन्यूक्लिएटेड भी हो सकती हैं और मल्टी न्यूक्लिएटेड भी हो सकती हैं। और फिर उसके बाद बात करते हैं type of muscles muscular tissue. Muscular tissue कितने टाइप के होते हैं, तो फर्स्टली हम देख लेते हैं। जो Muscular tissue होते हैं वो हमारे तीन टाइप के होते हैं। फर्स्टली है स्ट्रेटेड और वॉलंटरी मसल्स। जो स्ट्रेटेड और वॉलंटरी मसल्स जो वे मसल्स होती हैं जो हमारे इच्छा से के अनुसार वर्क करती हैं। सेकंड है non striated, visceral, smooth and involuntary muscles. जो नॉन स्ट्रेटेड और इनवॉलेंट्री मसल्स वे मसल्स होते हैं जो हमारी इच्छा के अनुसार नहीं वर्क करती हैं, जैसे कि स्टमक की मसल्स, हार्ट की मसल्स, ये हमारी इच्छा के अनुसार नहीं वर्क करती हैं। फिर उसके बाद देख लेते हैं कार्डियक मसल्स। कार्डियक मसल्स वे मसल्स होते हैं जो कि हार्ट में हार्ट में पाई जाती हैं या हार्ट के जो वेंस अटैच रहती हैं उसमें पाई जाती हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं स्ट्रेटेड मसल्स या वॉलेंट्री मसल्स के बारे में। वे striated muscles, the skeleton muscles about forty percent of total weight body weight. जो स्ट्रेटेड मसल्स होती हैं वो हमारे बॉडी वेट का लगभग चालीस परसेंट हिस्सा होती हैं, जो कि बॉडी वेट का चालीस परसेंट हिस्सा बनाती हैं। Muscles are attached and bring about the movement of various bones of skeleton, so are also called skeleton muscles. ये जो स्केलेटन मसल्स होती हैं वो हमारे अटैच अटैच रहती हैं बोन से, जो कि हमारे बोन को मूवमेंट कराने में बहुत ही अहम भूमिका निभाती हैं, इसलिए इसे कहते हैं स्केलेटन मसल्स कहते हैं। फिर उसके बाद बात कर लेते हैं पॉइंट टू, जो कि हमारा है नॉन स्ट्रेटेड विसरल, स्मूथ और इनवॉलेंट्री मसल्स होती हैं, वो उसके बारे में हम बात करते हैं। It is found in posterior part of the oesophagus, lungs, stomach, intestine, urinary tract, urinary bladder, your blood vessels, iris, ciliary body of the eye, dermis of the skin etcetera. जो हमारे नॉन स्ट्रेटेड मसल्स होती हैं वो हमारी मसल्स कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो इसोफेगस में पाई जाती हैं, लंग्स में पाई जाती हैं, स्ट्रेटेड मसल्स में, स्टमक में पाई जाती हैं, इंटेस्टाइन में, यूरिनरी ट्रैक में पाई जाती हैं, urinary bladder, blood vessels and iris, ciliary body of the eye and dermis of the skin में पाया जाता है। फिर उसके बाद बात कर लेते हैं हम non striated muscles consist a long narrow spindle shaped fibrous that are generally shorter than striated muscles. जो नॉन स्ट्रेटेड मसल्स होती हैं वो कंसिस्ट करती हैं, लंबी होती हैं, लेकिन स्ट्रेटेड मसल से छोटी होती हैं, नैरो होती हैं, स्पिंडल शेप्ड होती हैं, फाइब्रस होती, स्पिंडल शेप्ड फाइब्रस होते हैं, long narrow spindle shape fibrous होते हैं, जो कि स्ट्रेटेड मसल से छोटे होते हैं। ठीक, the smooth muscles help in the peristole peristalsis which occur in the tubular viscera.
जो हमारे स्मूथ मसल्स होते हैं वो हेल्प करते हैं पेरिस्टालसिस। पेरिस्टालसिस वर्ड जो है हम कहाँ पर यूज करेंगे, जैसे कि हमने खाना खाया, जब हमारा भोजन इसोफेगस से हमारा नीचे जाता है स्टमक की ओर, तब जो डायलेशन और कंट्रैक्शन होता है, जैसे हमारा खाना जाते समय डायलेट होगा इसोफेगस और पीछे से कंट्रैक्ट होता रहेगा, तो उसे हम कहते हैं पेरिस्टालसिस। ठीक है, और occur in the tubular viscera, जो कि हमारे ट्यूबुलर विसरा में होता है, ये प्रक्रिया होती है। फिर हम नेक्स्ट बात करेंगे कार्डियक मसल की। हमने देख लिया है striated muscles, non striated muscles. अब हम देखेंगे कार्डियक मसल्स के बारे में। The cardiac muscles are are the contractile tissue which present in the heart and in the walls of vein which enter in the heart. जो कार्डियक मसल्स होती हैं वो कंट्रैक्टाइल कंट्रैक्टाइल टिश्यू होते हैं जो कि हार्ट में और जो वेन्स होती हैं जो हार्ट में प्रवेश करने वाली होती हैं, जो आर्टरी होती हैं उसमें प्रेजेंट रहती हैं, जो हार्ट के एकदम सटी हुई होती हैं उसमें प्रेजेंट रहती हैं। The cardiac muscles show the character of both unstriped and striped muscles. ये कार्डियक मसल्स जो होती हैं वो दोनों करेक्टर शो करते हैं, अनस्ट्रिप्ड एंड स्ट्रिप्ड करेक्टर जो शो करती हैं वो दोनों शो करती हैं। The fibre are uninucleated and nuclei heart in heart the centre. जो फाइबर होते हैं यूनिन्यूक्लिएटेड होते हैं, सिंगल न्यूक्लियस पाया जाएगा, और जो कन और जो ये कार्डियक टिश्यू होते हैं या कार्डियक मसल्स होते हैं उनके सेंटर में पाए जाते हैं ये जो न्यूक्लियस होते हैं। फिर उसके बाद देख लेते हैं कार्डियक मसल्स के फीचर के बारे में। फीचर क्या क्या है कार्डियक मसल्स के के These muscles fibre are supplied blood of both C N S and A N S. ये जो मसल्स होती हैं वो हमारे ब्लड को सप्लाई करते हैं, C N S and A N S दोनों को ब्लड सप्लाई करते हैं। These nerve these never get fatigue. ये जो ये जो कार्डियक मसल्स हैं वो कभी थकती नहीं हैं या कभी इनको थक थकान नहीं होती है। ठीक, ये बहुत मजबूत मसल्स होती हैं। ठीक, blood capillary penetrate the cardiac muscles fibre, hence they have very rich in blood supply. तो जो ब्लड कैपिलरी होती हैं वो हमारी कार्डियक मसल्स को पेनिट्रेट कर जाती हैं, जिससे इनके इनका जो ब्लड सप्लाई होता है वो बहुत हाई हो जाता है। फिर उसके बाद बात कर लेते हैं functions of the muscular tissue. Muscular tissue का फंक्शंस क्या क्या हैं उसके बारे में हम discuss karenge. These are involve in the movement of the body parts, locomotion of body organ. ये जो कार्डियक मसल्स हैं या स्ट्रेटेड मसल्स या नॉन स्ट्रेटेड मसल्स हैं, इनका मेनली वर्क ये होता है कि ये इन्वॉल्व जब होते हैं, जब जब नहीं, ये इन्वॉल्व होते हैं जिससे कि हमारे जो आर्गन हैं वो लोकेशन पर डिस व्यवस्थित रह पाएँ, जहाँ पर उनका लोकेशन डिसाइड हुआ है, जहाँ पर लोकेशन दिया गया है, जो भगवान ने बना दिया है, वो लोकेशन उन्हीं के द्वारा डिसाइड या एक तरह से कह सकते हैं कि मतलब वहाँ पर रखा गया है। ठीक। Muscles are responsible for the heart beat and production of sound and peristalsis of tubular viscera. जो मसल्स होती हैं वो रिस्पॉन्सिबल होती हैं हार्ट बीट के लिए, हार्ट बीट जनरेशन के लिए, ठीक, जनरेट करती हैं हार्ट बीट को। प्रोडक्शन ऑफ साउंड, साउंड को भी प्रोड्यूस करती हैं and peristalsis in tubular viscera. जो ट्यूबुलर विसरा में पेरिस्टालसिस मैंने जो बताया था कि जब बाउल मूवमेंट होता है हमारे इसोफेगस से, जो कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन मिस जो डायलेशन और कंट्रैक्शन होता है वो ही जो है पेरिस्टालसिस कहलाता है। Muscle are muscles are essential during the parturition. जो पार्चुरेशन के दौरान मसल्स ही बहुत ही ज़रूरी होते हैं जिस जिससे कोई अदर एक्टिविटी जो एक्टिविटी है वो अच्छे से हो पाए। Structure of the muscular tissue, muscular tissue के स्ट्रक्चर तीन ही हैं, जो कि striated muscles, cardiac muscles and smooth muscles. Smooth muscles वहाँ वहाँ पाई जाती हैं जैसे कि वेंस हैं, ब्लैडर है, इस इन सब में स्मूथ मसल्स ज़्यादा पाए जाते हैं। कार्डियक मसल्स हार्ट मेनली जानते ही हैं कि हार्ट में पाया जाता है। एंड स्ट्रेटेड मसल्स ये हमारी मसल्स पूरी बॉडी में पाई जाती हैं, जैसे कि थाई हो गए, आर्म हो गए, चेस्ट हो गए, इन सब में ये इस जो है स्ट्रेटेड मसल्स ज़्यादा पाए जाते हैं। स्मूथ मसल्स ये हमारे लंग्स हो गया, इसोफेगस हो गया, इस इन सब में और वेंस हो गए, इस इन सब में ज़्यादा पाए जाते हैं। कार्डियक मसल्स आप तो जान ही चुके हैं। और इसमें इसके सेंटर में ही न्यूक्लियस पाया जाएगा, ना कि इधर उधर, ना ना ही अपर साइड में या नहीं बिलो साइड में भी नहीं पाया जाएगा, ये सेंटर में न्यूक्लियस पाया जाता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों के साथ शेयर करें, जिससे हम ये जो जानकारी हम दे पा रहे हैं वो सभी लोगों तक पहुँचे। Thank you दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने परिवार का ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।